देखिए सुसान भाई इतने कमजोर नहीं थे कि आत्मत्या कर लें वो उसे हमारी बहुत लंबी चोड़ी बात हुई थी बिग बॉस के टाइब और जिस तरह के वो इंसान थे वो आजकल के दुनिया में मिलना बहुत मुश्किल है और हम सीधी भासा में कहेंगे कि नेपोटि इंडस्ट्री में एक काला सच है चुकि बाहर का दुनिया बहुत चका चौन्थ लगता है लेकिन अंदर ना बहुत गंदे और खचड़ी लोग भड़े हुए और नेपोटिज्म की बली चड़ गया है शुशान भाई उनसे पूछने वाला उनका कोई अपना जो उनका दर मतलब कि रास नहीं आई कि बंदा ने इतना मेहनत करके बिहार से निगलके और वहां पे अपनी छाप छोड़ी तो यह पचा नहीं किसी को तो भाई भतीजावाद तो हर जगह होता है यहां भी एकदम पूरा जोड़ो पर है और कोई पूस्ता नहीं था उनको उन्होंने ब यार इंड़स्ट्री का कोई दोस्त नहीं था उनके गले लगने के लिए तो उस बंदे ने दो फुट की रसी को गले लगा लिया और यह हमको सोचना पड़ेगा कि हम भाई भतीजावाद और नेपोटीज्म से जो पैदा होते हैं बड़े-बड़े स्टार सो कॉल्ड तो उनकी फिलम देखते हैं और सौसो करोड़ दोजो सो करोड़ एकदम चांपके उनको दे रहे पैसा अपने जेब का और जो यहां से मेहनत करके बंदा आगे बढ़ता है पंकस्ट्रीपाटी साहब हो गए मनोज बाजपी साहब हो गए कंगनर अनौवत हो गई तो यह जो पैसा अपने पोकेट से लगा कि वह फिल्म देखें और फिल्मिटो और सौ करोड़ दो सौ करोड़ कमाए वह फिल्म तो यह हम को ध्यान लखना चाहिए और प्रण लेना चाहिए कि यह जो नेपोटीजम का जो यह बीज बहुत फल फूल रहा है एकदम जोरो शोनों पे ज होपसों कि आप वहाँ दर्द में नहीं हो बस प्रणाम है अपने